नमश्कार महपरिया धराधर 30 खबरों में आपका स्वागत है चलि जानते देश प्रदेश की अब तक ये प्रवोख खबरों को अब आद्वी पार्टी के सांसर संजय सिंग को राजसभा में एक हफ्ते के लिए सस्पेंट कर दिया है उन्हें पेपर फार कर उसे आसन की तरफ उड़ाने के आरोप में सस्पेंट किया गया संजय सिंग ने सस्पेंशन की बाद ट्वेटर पर कहा कि मुझे भले ही मोदी जी ने सस्पेंट कर दिया मगर गुजरात में जहरी वी शराफ से हुई पचपन मौतो का जवाब मांगता रहूगा लड़ता रहूगा अभी मैं साधन में ही हूँ कॉंग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी को ईडी ने लाशन हिराल मामले में आज 30 दिन पेश होने के लिए कहा था इससे पहले बुधवार को सोनिया गांधी से प्रवरतने दिशाले ने करीब 6 घंटे तक पूछता आज की थी इस दोरान कॉंग्रेस के नेताओं और कारिकरताओं ने देश भर में सत्याग रहे के जरिए विरोध प्रदर्शन किया वहीं बुधवार को भी कॉंग्रेस कारिकरताओं ने अपना विरोध प्रदर्शन जारी रखा भारते क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड BCCI ने पुरुष क्रिकेट विश्वकप दो हजार तेस के बाद महिला क्रिकेट विश्वकप दो हजार पंचिस की मेजबानी के अधिकार भी हासिल कर दिये है BCCI साचुफ जैश्शाह ने कहा कि बोर्ड S. आयोजन को यादगार बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ेगा महराश्ट्र के मुख्यमंत्री एक नाथ शिंदे ने बुधवार को पुर्फ मुख्यमंत्री उधव ठाक्रे से 62 जनल दिन पर उन्हें शुब काम नाये दी है उधर सरकार कर रहे थे तुधार मंत्री नरेंद्र बोधी 28-29 जुलाई को गुजरात और तमिलान्डू का दौरा करेंगे वो 28 जुलाई को गुजरात के साबर कांथा के घड़ो राक में साबर डेरी की कई पर योजनाव का उधगाटन और शिला नयास करेंगे टी-20 वर्ल्ड कप 2022 शुरू होने में लगभाग दो महीने का समय बाकी है ऐसा भी सभी टी में टूर्नामेंट की तैयारियों में जुट गई है से बीच टूर्नामेंट को लेकर टीम इंडिया के लिए एक बड़ी ख़बर सामने आई है रिपोर्ट्स के मताबिक पैडी अप्टन को मेंटल कंडिशनिंग कोच के रूप में भारत के सहयोगी स्टाफ में श्रमल किया गया है ओलंबिक चांपियन इरा शूप्रा ने बर्गिंगम रास्ट्र बंडल खेलो के गुरवार को होने वाले उदगाटन समारों में जिवाहक के तोर परदेश का ने तृत्वे करने का मौका गवाने पर निराश अव्यक्त की है भाला फे का ये एक एथिलीट हाल ही में विश्व चैंपियनशिप में रजज़त पदक जीतने के अभी यान के दौरान चोटिल हो गया था राज़त के सुप्रीमो और बिहार के पुर्व सीम लालो प्रसाद यादव के पुर्व OST भुला यादव को CBI ने गिरफतार कर लिया है लालो साल 2004 से 2009 तक भारत के रेल मंतरी रहे थे और इसी कारेकाल के दौरान भुला यादव उनके OSG थे अब भुला यादव को दिली से गिरफतार कर लिया गया है UP में सीम योगी के पुश्प वर्षा के निर्देश के बाद कामडियों ने जहां इसकी खुश खुब रसंचा की है तो महीं दूसरी तरफ All India मजरिसे इत्यादुल मुस्दूलमीन के सांसत हसुब दी नोवेसी ने इसको लेकर योगी सरकार पर तन्श कसा है और डिसा के आदिवासी बहुल मयूर भंज जिले के पांच दरजन लोगों के लिए सुमवार को रास्ट्रपती भवन में रास्ट्रपती द्रौपधी मुर्भू के सांसत होने का अफसर मिलना एक सपने इसके सच होने जैसा था देश के पहले आदिवासी राश्ट्रपती के शपत ग्रहन सामारों में शामिल होने के मुर्मु के ग्रह जिले के कम से कम साथ लोग उस्ता में हैरान रहे गया जो बधिकारियों ने उनसे मुर्मु द्वारा आयो जी दो पहर लंच में शामिल होने का आग रह किया वेस्ट इंडीस दौरे से आराम लेने के लिए टीम इंडिया के पुर्फ कप्तान विरात कोली की काफी आलोचना हो रही है सुनिल गवासकर और कपल देव जैसे दिक्कजो का कहना है कि मैच खेलने से ही स्टार बल्लिबाज वापस अपने फॉर्म में हासिल कर सकते हैं नाशल हेराल्ड से जुड़े मनी लॉंटरिंग केस में सोनिया गांधी के खिलाफ एडी की कारवाई को लेकर कॉंग्रेस अंसत से लेकर के सड़क तक विरोध प्रदर्शन कर रही है जिसको पार्टी ने सत्याग्रह का नाम दिया है भारतिय वाई सेना में शामिल भारत का स्वदेशी जेट विमान तेजस सुर्ख्यों में है इन दिनों तेजस विमान मलेशिया में भी चर्चा में है तेजस का मुकावला चीन, रूस और दक्षिन कोरिया के विक्सित विमानों से किया जा रहा है अपनी बहतरीन खूबियो स्पेक्ट्रम की निलामी के लिए मंगलवार को पहले दिन 1.4-5 लाग करो रुपे की बूली आई खेलो में वहिलाओ की भागिदारी बढ़ाने के लिए खेलो इंडिया के स्पोर्ट्स फॉर्ट्स फॉर्ट वुमें ग्योच्रा की तहत वर्ष 2020 में अब तक 9.5 करो रुपे जारी किये गए हैं केंद्रमंत्रिय अनुराग ठाकुर्णे मंगलवार को लोगसभा में एक लिख भी खुशी देने वाली है वही सरकार ने ये फैसला लिया है कि रक्षा बंधन के तेवहार पर केंद्र सरकार के कर्मचारियों के बल्ले-बल्ले हो जाएगी क्योंकि उनकी सैलरी में जबर्दस्तों शाल देखने के उमीद है महिंदर सिंग धोनी जो सोशल मीडिया से दूरी बना कर रखते हैं कुशनों के लिए इंस्टाग्राम पर लाइव नजर आए वो भी अकेले नजर नहीं आए बलकि अपने साथी खिनारियों के साथ नजर आए दरसल भारती टीम के कप्तान रोहिट शर्मा विकिट के पर ब अधिकार दिया गया था इस मामले में सुप्रीम कोट ने कहा है कि प्रवरतन मामले की सूशनार रिपोर्ट एडिक का एकांतरिक दस्तावेज है ICC की ताजर रांकिंग में पाकिस्तान के कप्तान बाबर आजम को श्रिलंका के खिलाफ टेस्ट में श्रांदार बलिबाजी का नाम मिला है वो टेस्ट रांकिंग में तीसरे नंबर पर पहुँचके है उन्होंने अस्ट्रेलिया बलिवाज स्टीव स्मित को पीछे छोड़ दिया है शिलंका के खिलाव बाबर ने तीन इनिंग्स में 13.33 की ओसत से 190 रन बनाए है जुन में उनके द्वारा खेली के शत्त की अपारी भी शामिल है सोशल मीडिया प्लाटफॉर्म और माइक्रो ब्लॉगिंग वेबसाइट ट्विटर को भारत सरकार ने साल 1122 ट्विटर यूरल बंद करने के लिए कहा इस बात का खुलासा लोग सभा में एक लिखित जवाब में हुआ है सरकार के तरफ से सदन के सामने ट्विटर से जुड़े सवालों का जवाब दिया गया हिमालिय शेत्र में बिद्ली संकट पांचोगस 2019 तक आम बात थी बगरत जब केंद्र ने जमुकश्मीर के तथा कतित विशेश दर्जय को निरस्त कर इसे दो केंद्र साशित प्रदेशों में वभाजुत करने के अपने फैसले की घोश्रा की और नया जमुकश्मीर बन गय हैं देशाजादी कामरत महो सब मना रहा है सब्दतरदा दिवस भी अब करीब है ऐसे में तरंग ज़ंडों की मांग और बढ़ने लगी है लेकिं महंगाई की मार से तरंग ज़ंडा भी बच नहीं पाया राइपुर के बाजार में पिछले दो महीने में तरंग ज़ंडे की की बद में 30% की मड़ोतरी देखने को मिली है सरकारी नौकरी की चाह रखने वालों के लिए भाराव सरकार की तरफ से सुनहरा मौका दिया गया है भारा सरकार में नौकरी की तलाश कर रहे युबाओं के लिए एक राहत भरीखा पर सामने आई है संख लोग से वायोग ने असिस्टिंट डारेक्टर और अन्य पदो पर भरती के लावेदन मांगे हैं शुकर योग मिदवार जो इन पदो के लावेदन करना चुहाते हैं वो संगलोक सिवायों की आधिकारिक विबसाइट upsc.gov.in पर जोया कर अपलाई कर सकते हैं अगर आप भी स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के ग्राहक है तो आपके लिए बड़ी अपडेट है आज के समय में ATM फ्रॉड की घटाओं में काफी तेजी आई है इसी को रोकने के लिए देश के सबसे बड़े सरकारी बैंक SBI ने OTP cash withdrawal सुविधाश शुरू किया है इस सुवधा का लाब लेने के लिए SBI ग्राको को अपने रिजिस्टर्ड मुबाइल नंबर को ATM से पैसा निकालते वक्त साथ रखना होगा संज़द के मौनसून सत्र में लगातार विपक्ष के हंगामे की बज़े से सदन 104 रूप से नहीं चल रहा आज भी सदन की कारवाई शुरू होते ही लोग सभा में विपक्षी नेताओ ने हंगामा शुरू कर दिया है जुसे सदन को दोपहर 12 बज़े तक के लिए स्थागित करना पड़ा देश भर में कोरोना वाइरस के संक्रुमन के मामलों में एक बार फिर से बढ़ोतरी हुई है बीते 24 गंटे के अंदर देश भर में 18,313 ने मरीज मिले है वह इस दोराद 57 लोगों की जान भी जा चुकी है गूगल अपने गूगल स्ट्रीट व्यू को भारत में फिर से लॉंच कर रहा है गूगल मैप के इस फीचर से यूजर किसी एरिया को 307 डिग्री पैनोरमिक स्ट्रीट लेवल इमेज के साथ इक्स्टोर कर सकते हैं गूगल मैप का ये फीचर कई सालों के बाद वापसी कर रहा है इससे पहले सेक्यूरिटी कंसर्ण्स की वज़े से इस फीचर को रिजेक्ट किया गया था कमनी स्ट्रीट व्यू फीचर को देश में 10 साल से लॉंच करने की कोशिश कर रही है भारत के इर्थ शास्री इंद्रमीत गिल को वर्ल्ड बैंक का चीफ एकोनॉमिस्ट बनाए गया है उनकी नियुक्ती एक सतंबर 2022 से प्रफावी होगी गिलिन पद पर नियुक्ती होने वाले दूसरे भारतिये हैं इससे पहले कोशिक बासू 2012 से 2016 तक इस पद पर ही रहे थे बिहार की राजनिती में आज सुबह से ही गहमा गहमी बनी हुई है जुस्तरे से सुबह 5 बजे CBI और IT की टीम राजस्त तुप्री मुलार प्रसाद के परवो और इस्टी भोलायादव के पटना और उनकी पैत्रिक गाउं पहुंचे उसके बाद आरोप प्रतियारोप का दौर शुरू हो गया है जिसमें खुद भाजपा, ध्यक्स, जेपी नर्डा और ग्रेमंत्रियों अमें तर्शा भी पटना आ रहे हैं लेकिन इस बैठा को लेकर इंडिया में भाजपा के सहयोगी जदियों में बेचायनी बढ़ी हुई है था उसके लिए आपका बहुत बहुत धनिवाद, आप मेसेजन यूजर ने हमारे सवालों का सही जवाब दिया आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे तुझे लिए बढ़ते आज के सवाल की और आज का सवाल कुछ इस प्रिकार है आपके निसार अब तक के सबसे बहतरी प्रधारमंत्री कौन रहे हैं अपने जवाब में कॉमेंट करके ज़रूर बताएं इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही देश प्रिदेश की दमाम बड़ी खबरों से चुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चानल को सब्सक्राइब करें और बेल आइक ओन दबाना ना भूलें धन्यवाद